नमस्कार स्टूडेंट, कल के लेक्चर से हमने Crystal structure के बारे में डिस्कस करना स्टार्ट किया हुआ है और उसमें हमने बेसिक Crystal structure का डिस्कस किया है कि क्रिस्टल होता क्या है, बनता कैसे है, उसके यूनिट सेल क्या होते हैं और टाइप क्या होते हैं। लाइक जैसे सिंपल क्यूबिक क्या होता है, बीसीसी क्या होता है, एफसीसी क्या होता है। उसी की टाइप में अब हम फर्दर जो डिस्कस करेंगे on the behalf of dimension crystal structure का आज डिस्कस करेंगे। और उसमें हम पहले जो डिस्कस कर रहे हैं वो बेसिक थ्री डायमेंशन के हिसाब से स्ट्रक्चर का आज हम डिस्कस करेंगे। Crystal structure जनरली अगर हम थ्री डायमेंशन के बेसिस पे Crystal structure का हम डिस्कस करते हैं तो हमारे पास जो है इसकी टोटल सेवन यूनिक अरेंजमेंट बनती है और उन सेवन यूनिक अरेंजमेंट का जो सिंपल से वे में अगर हम नाम कहें तो जैसे आपके पास simple cubic, tetragonal, orthorhombic, rhombohedral, monoclinic, triclinic, hexagonal, इन सभी को एक सिंपल से वे में आपके पास जो ये ट्राइक्लिनिक लिखा है यहाँ पर और एक ये रोम्बोहेड्रल लिखा है, इसको रोम्बोहेड्रल को आप ट्राइगोनल स्ट्रक्चर भी जनरली बोलते हैं। तो इन सबको शॉर्टेस्ट वे में रिमेंबर करने का एक तरीका है जिसको हम बोलते हैं सी टोम ट्राई ट्राई हेक्स। मैं यहाँ पे लिख रहा हूं सी टोम ट्राई ट्राई हेक्स। ये बेसिकली शॉर्ट वे है इनको याद करने के लिए। सी का मतलब यहाँ पे होता है सिंपल क्यूबिक, टी का मतलब आपके पास जो यहाँ पर हमने बताया है टे-, टेट्रागोनल, ओ का मतलब ऑर्थोरोम्बिक, ट्राई का मतलब ट्राइक्लिनिक, अगले ट्राई का मतलब ट्राइगोनल और हेक्स का मतलब आपके पास हेक्सागोनल। ये बेसिक सी सेवन स्ट्रक्चर होती हैं और इन सेवन स्ट्रक्चर से जो टोटल स्ट्रक्चर क्रिस्टल की बनती है वो स्ट्रक्चर बनती है फोर्टीन स्ट्रक्चर। जैसे किसी से एक बनेगी, किसी से दो बनेगी, किसी से चार बनेगी, किसी से तीन स्ट्रक्चर बनेगी। जैसे मान लो अगर हम हेक्सागोनल, ट्राइक्लिनिक या ट्राइगोनल की बात करें तो जनरली इनसे क्या है, एक एक स्ट्रक्चर यहाँ पर क्रिएट होती है। अगर मान लो हम सिंपल क्यूबिक की बात करें तो जनरली हमारे पास यहाँ पर तीन स्ट्रक्चर क्रिएट होती है। तो टोटल जो ये सेवन स्ट्रक्चर है, इन सेवन स्ट्रक्चर को मिला के जो मेन स्ट्रक्चर बनती है वो बनेंगी आपके पास 14 स्ट्रक्चर। और उन 14 स्ट्रक्चर में जो मेन डिफरेंस रहता है हमारे पास, इन छह पॉइंट्स का डिफरेंस रहता है। छह पॉइंट कौन से? तीन पॉइंट जो है वो इसके एक्सिस के और तीन पॉइंट जो होते हैं वो एंगल के। तीन पॉइंट एक्सिस के मतलब एक बार जो है इसकी एक्सिस हैं सबकी डिफरेंट डिफरेंट हो जाएँगे। दूसरे केस में एक्सिस के साथ आपके पास एंगल भी डिफरेंट हो जाएगा और जैसे ही ये चीज़ें डिफरेंट होंगी तो इसका मतलब क्या हो जाएगा, आपके पास स्ट्रक्चर जो है क्रिस्टल की वो आपके पास चेंज हो जाएगी। बट इन केस अगर हम थ्री डायमेंशनल डिस्कस करते तो आपके पास टोटल जो स्ट्रक्चर आनी है इन्हीं सेवन स्ट्रक्चर में से कोई ना कोई एक स्ट्रक्चर बनेगी, ठीक है, जिसका मेन नाम इन सेवन में से होगा। टोटल जो स्ट्रक्चर है फोर्टीन, तो फोर्टीन में से किसी न किसी एक स्ट्रक्चर से वो स्ट्रक्चर जो है मैच होगी अगर आपका क्रिस्टल है तो। अगर वो आपके पास मटेरियल जो क्रिस्टल की फॉर्मेशन में ही नहीं है, एमोर्फस है, तो किसी से वो स्ट्रक्चर जो है जनरली मैच नहीं होगी। नाउ अगर हम क्यूबिक क्रिस्टल की बात करें तो क्यूबिक क्रिस्टल के केस में जो एक्सिस होंगी तीनों की तीनों वो एक्सिस बराबर होंगी और तीनों के तीनों जो एंगल होंगे वो इक्वल भी होंगे और इक्वल के साथ साथ 90 डिग्री का भी एंगल वहाँ पर होगा। ये एग्जाम्पल लिखा हुआ है यहाँ पे। अगर हम टेट्रागोनल की बात करें तो उसमें क्या कर देना, सबसे पहले आपने जो पीछे वाली एक्सिस है बी इक्वल टू सी था उसको आपने हटा देना है, वो इक्वल नहीं होंगे तो आपके पास जो स्ट्रक्चर कैसी बन जाएगी, वो स्ट्रक्चर टेट्रागोनल बन जाएगी, एंगल में कोई चेंज नहीं होगा, जस्ट आपके पास पहली एक्सिस चेंज हो जाएगी। नाउ अगर हम ऑर्थोरोम्बिक स्ट्रक्चर की बात करें तो जैसे टेट्रागोनल में एक एक्सिस मैच नहीं होती थी तो ऑर्थोरोम्बिक में दो एक्सिस जो हैं मैच नहीं होंगी, या सीधे से वे अर्थों में अगर हम कहें तो ए बी के इक्वल नहीं होगा, बी सी के इक्वल नहीं होगा, एंगल वही आपके पास इक्वल रहेंगे और 90 डिग्री के रहेंगे। अगर हम हेक्सागोनल क्रिस्टल की बात करें तो यहाँ पे एक्सिस तो बराबर होगी नहीं, साथ में एक एंगल की जो वैल्यू है हेक्सागोनल के केस में फिक्स हो जाएगी 120 डिग्री। अगर हम रोम्बोहेड्रल क्रिस्टल की बात करें तो उस केस में जनरली ये ट्राइगोनल स्ट्रक्चर ही है यहाँ पर, तो उस केस में आपके पास एक्सिस तो बराबर होंगी बट आपका कोई भी जो एंगल है वो बराबर नहीं होगा 90 डिग्री के।
इन केस अगर हम मोनोक्लिनिक की बात करें तो मोनोक्लिनिक के केस में आपके पास जो है एक्सिस है, कोई भी एक्सिस इक्वल नहीं होगी, ए बी के इक्वल नहीं होगा, बी सी के इक्वल नहीं होगा, और जो एंगल अल्फा है वो एंगल 90 डिग्री के बराबर नहीं होगा, बीटा और गामा जो एंगल है वो आपके 90 डिग्री के बराबर रहेंगे। अगर हम इसकी सेवन्थ स्ट्रक्चर की बात करें ट्राई क्लिनिक की, ट्राई क्लिनिक स्ट्रक्चर में ना ही तो कोई एंगल जो है 90 डिग्री के बराबर होता है, ना ही एक्सिस जो है एक दूसरे के बराबर होती है। तो उस स्ट्रक्चर को हम बोलते हैं ट्राई क्लिनिक स्ट्रक्चर। ये हेक्सागोनल स्ट्रक्चर की जो है डिटेल्ड स्ट्रक्चर भी यहाँ पर दिखाई गई है। थ्री डायमेंशनल व्यू भी बेसिकली ये जो है डायमंड स्ट्रक्चर जैसे मुश्किल है थोड़ी सी, तो उसी की तरह ये भी थोड़ी सी जो स्ट्रक्चर है एक्स्ट्रा जो है मतलब नॉर्मल स्ट्रक्चर के वे से थोड़ी सी डिफ़िकल्ट है, तो उस हिसाब से ये स्ट्रक्चर एक एक्स्ट्रा यहाँ पर आपको शो की गई है। तो जनरली जो आपके पास हेक्सागोनल स्ट्रक्चर जो होती है इस फॉर्मेशन की होती है, उसके अपर पार्ट में आपके पास सिक्स एटम होते हैं, लोअर पार्ट में आपके पास सिक्स एटम होते हैं और सेंट्रल पार्ट में आपके पास थ्री एटम होते हैं। इस फॉर्मेशन की आपको स्ट्रक्चर है यहाँ पर जनरली जो है विजिबल होती है। थैंक यू स्टूडेंट, आज के लिए हम इतना ही करेंगे। बाकी की जो स्टडी है, जो इसकी थोड़ी सी और डिटेल स्टडी है, टू डायमेंशन में कौन सी स्ट्रक्चर बनती है, उनको थ्री डायमेंशन से कंपेयर करें तो कौन सी स्ट्रक्चर बनेगी, और थ्री डायमेंशन में फोर्टीन कौन कौन सी स्ट्रक्चर हैं उनके बारे में जो डिस्कस करेंगे वो डिस्कस हम कल के लेक्चर में करेंगे। Thank you.